पर मोधी जी एक मोधी डॉक्ट्रिन निकल के आया है और मोधी डॉक्ट्रिन को अभी नेतनियाहु जी यहां थे आपकी बहुत अच्छी उनकी यात्रा रही दिली में और उन्होंने टाइमसनाव को एक इंटर्व्यू में कहा और एंडोर्स किया कि आपका जो टेरिरिजम के तरफ आटिटूड है वो एक हार्ड पावर का आटिटूड है और उन्होंने एंडोर्स किया कि यही मोधी डॉक्ट्रिन जो है हार्ड पावर पे होना चाहिए यह सॉफ्ट पावर से टेरिरिजम एटलीस टैकल नहीं हो सकता है तो आप समझते हैं कि यह डॉक्ट्रिन जो ह इस पर आप मजबूती से बने रहेंगे, मैं प्रदानमत्रे नित्यानाई होगा बहुत ही आभारी हूँ कि उन्होंने भारत की भी जमकर के तारीब की है, भारत सरकार की जमकर के तारीब की है, कि अच्छी गद मेरे लिए भी अच्छी शब्द बोले हैं, मैं इसलिए उनका बहुत आभारी हूँ, आतंगवाद, ये सोकॉल टर्मिनूलोजी में, जिसे सब्द आपने परोग किये कि हार्ट पावर डिक ना पावर बोड़े है एक्शुली ये मानवता का मुद्दा है मानवता पर बड़ा संकट है मानवता की रक्षा के लिए मानवता अतिमादी शक्तियों का एक होना बहुत जरूरी है और मैं इसे मानवता को बचाने की लड़ाई मानता हूँ और इससे बड़ा सौप पावर को नहीं हो सकता है मानवता की चिंदा करना ये तो सबसे बड़ा सौप पावर है और इसलिए मेरी कोशिश मानवतावादी शक्तियों को जोड़ना मानोतावादी बहचारों को बल देना उस पर है तब जाकर कि आप आतंगवाद को आइसोलेट करके आतंगवाद के खिलाब लड़ाई लड़ पाऊगे तबी लोग परहपस कह रहे हैं आपने भी एक अब इंटेलोक्यूटर भी असाइन किया है जम्मू कश्मीर के लिए तो इसी दाहिरे में अगर आप उसको अड्रेस करना चाहें आतंगवाद को मानवता के दाहिरे में तो आप डायलोग शुरू करना चाहिए नोट जस्ट अक्रोस तबॉडर विफ पाकिस्तान बट अलसो इंटर्नली भारत के किसी भी नागरिक के साथ डायलोग होता ही है होता ही रहेगा होता ही रहेगा भारत के समिधान ने हमको एक काम दिया हुआ है इसके लिए कोई नया हिंदुस्तान के समविधान को मानने वाले हिंदुस्तान के लिए जीने मनने वाले के लिए तो हम है यह आपने बहुत दुरूस्त का कि हिंदुस्तान के समविधान को मानने वाले पर कई ऐसे वहां हैं जो हिंदुस्तान के समविधान को ही नहीं मानते तो वो तो बात करने 18 महीने का जो सफर है आपकी क्या priorities है एक मैं कभी भी चुनावी time table से अपना time table नहीं बढाता हूं मेरा time table रहता है देश की जनता की सेवा करने के लिए जो task है तो task को समय सिमा में बात दू जैसे मैंने एक सवभागी होजना ली है अब आप देखिए आजाद कुल हिंदुस्तान में कुल 25 करोड़ परिवार है round about 25 करोड़ परिवार है 25 करोड़ परिवार में चार करोड़ परिवार अभी भी अंधेरे की जीनिगी में जीते हैं उनके घर में बीजनी कनेक्शन नहीं है मैंने टाइम सीमा ताई कि कि मैं इन चार करोड़ परिवारों में समय सीमा मैं बिजनी का कनेक्शन दूगा मवववत मैं दूगा उनके घर में रोशनी आएगी तो बच्चा पड़ेगा उसकी जीनिगी में बढ़्लाव आएगा इस गरीब लोग है और यह संप्रद है वह संप्रद है नहीं है हर समाज के अंदर गरीब तपका है मैं उनके लिए काम करता हूँ अब मैं ताय करता हूँ मुझे यह स्तारीक के पहले काम पूरा करके दो जब मैंने लाल के लिए से बोला मुझे एक साल के भीतर में स्कूल कॉलिग में टॉयलेट पूरे करने हैं कर दी हूए हमारे देश में योजनाओं की गोश्णा करने वाली सरकार है तो बहुत आके ग जिसको मैं पूरा करने के प्राइस को पूछता रहता हूं बताओ कहां पहुंचा कितना हुआ इसे जितना देश की सिवा कर पाता हूं करता हूं यह हवाबाजी करनी है तो तो सब लोग करके ही गए हैं कोई ऐसी यूजनाए है मोधी जी जो आप सोचते हैं कि अभी तक फ्रक्टिफाई नहीं हुई है जिस पे आपको थोड़ा और अटेंशन पे करना पड़े कुछ ऐसी है यूजना अब जैसे मैंने प्रधान सांसाद आदर्स ग्राम यूजना रखी और मैंने हमारे सांसादों से प्रात्ता की कि सरक पजहांक इतने पड़ेंश दम कि से जाते हैं आप गाव में है कि खुट अपनी निग्राने के नीचे ऊसको लागव करके देखो पैसे हैं अलग अलग यूजनाव से लेकिन एक गयलम में लगा करकर देखो और भान को बड़्लाव जराता है क्या तो इससे दो चीजे होगी तो या तो नीतियां गलत होगी दूसको करेक्शन होगा आप पार्लामेंट में आकर बोलो को भी यह नीतित हैं तो होना ही नहीं है बजेट कम होगा तो उसी चर्चा होगी देखिए कोई प्रयोक तो करो एक मोडेल तो बनाओ अब यह किया तो हमारे एक नेता ने बढ़ा उसी के खिलाब बायान बजी करते हैं अब वो तो जिएस्टिक लिए कुछ बोलते हैं दूसके लिए भी बोल दिया अब तब लगता ह कुछ करूंगा आप मैं समझाओंगा MPs को क्यों देखिए एक-एक गाउं करो नहीं एक गाउं करके देखो तो मोडेल पता करने कभी तो इसके कान आप पर्लामेंट में कॉट्रिबूट करना होगे तो यह ठीक है सरकार्गी योजना में कमी है इसको बदल करो और दूसरा आपको ध्यान में आगा इतने रिसोर्स हैं अगर सही टंग से उप्योग किया है तो कहां से कहां पहुचा जा सकता है तोनों चीज़े हो सकते हैं जितना होना चेह उतना नहीं हुआ है